ChatGPT काम कैसे करता है? जेल के यार्ड में घूमते हुए कैदियों को आपस में बात करने की अनुमति नहीं थी, इसलिए उन्होंने चुटकुले याद कर सबको नंबर दे दिए थे। यार्ड में घूमते हुए एक कैदी चिल्लाता, सोलह, और सभी हंसने लगते। कुछ इसी तरह ChatGPT ने करोड़ों web pages और किताबों का analysis करके अंग्रेजी में जो लगभग पचास हज़ार शब्द आमतौर में इस्तेमाल होते हैं, इनको न्यूमेरिकल वैल्यूज़ देकर वेक्टर गणित और डीप लर्निंग इस्तेमाल करते हुए शब्दों का तालमेल समझा। जैसे व्याकरण के क्या नियम हैं, एक शब्द के बाद अधिकतर अगला कौन सा शब्द आता है, इत्यादि। मानव मस्तिष्क भी कुछ ऐसे ही काम करता है। अगर मैं आपको अंग्रेजी का एक अधूरा वाक्य दिखाऊं और पूछूं कि अगला शब्द क्या होगा, जैसे अगर वाक्य है India is most famous for its rich, तो मोस्ट लाइकली आप कहेंगे अगला शब्द हो सकता है कल्चर या हेरिटेज या tradition. India is most famous for its rich culture, rich heritage, rich tradition. आपने इन शब्दों को इसलिए चुना क्योंकि आपने जो पढ़ा और सुना है उसमें अधिकतर ऐसे ही लिखा होता है। तो ChatGPT भी कुछ ऐसा ही करता है। पूछे गए सवाल को उसने जो करोड़ों web pages और किताबों का analysis किया है, उसके बेसिस पर एक एक शब्द जोड़ते हुए वो अपना जवाब बनाता है। जैसे अगर मैं ये अधूरा वाक्य India is most famous for its rich ChatGPT को देता हूँ तो उसका जवाब ये है, India is most famous for its rich cultural heritage, diverse cuisine, iconic landmarks and colourful festivals. पर ChatGPT ये करता कैसे है? पूछे गए सवाल को समझकर वो एक कॉन्वर्सेशनल आंसर कैसे देता है, ये समझते हैं। वुल्फ्रम वन नाम के इस एआई प्लेटफॉर्म में हम ChatGPT के पुराने वर्जन टू को कॉल कर रहे हैं। फिर हम same sentence India is most famous for its rich इसको देकर पूछ रहे हैं कि इसके हिसाब से अगला शब्द क्या होगा। जैसे मैंने पहले कहा, ChatGPT ने मशीन-लर्निंग इस्तेमाल करते हुए जो करोड़ों किताबों और web pages का analysis किया है, उसके बेसिस में ये अगला शब्द क्या हो सकता है, ऐसे कुछ शब्दों की प्रोबेबिलिटी निकालता है। इसके हिसाब से इस अधूरे सेंटेंस के नेक्स्ट पॉसिबल वर्ड्स में हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी है एंड शब्द की 8.8 परसेंट। ये इंट्यूटिवली ठीक लग रहा है क्योंकि यूजुअली ये सेंटेंस ऐसे ही लिखा जाता है, India is most famous for its rich and diverse, rich and famous. Top five probability words में दूसरे वर्ड्स हो सकते हैं मिनरल, हिस्ट्री, कल्चर या फिर कॉमा। ChatGPT ये नेक्स्ट पॉसिबल वर्ड्स की प्रोबेबिलिटी ढूंढता कैसे है, ये एक सरल उदाहरण से समझते हैं।
इस टेबल में इंग्लिश डिक्शनरी के वर्ड्स का मशीन लर्निंग आधारित विश्लेषण दिखाया गया है। हॉरिजॉन्टल रो से कोई एक लेटर लीजिए, जैसे ए, तो फिर वर्टिकल कॉलम कितना गाढ़ा ऑरेंज है ये दर्शाता है कि अंग्रेजी के शब्दों में ए के बाद अगले कौन से लेटर के आने की सबसे अधिक प्रोबेबिलिटी है। इस analysis के अनुसार अंग्रेजी के शब्दों में ए के बाद एन या टी होने की सबसे अधिक प्रोबेबिलिटी है, फिर आर, एस या एल की। ये प्रोबेबिलिटीज ठीक हैं ये देखने के लिए लेटर क्यू को लेते हैं। इस एआई analysis के अनुसार क्यू के बाद केवल यू ही आता है, क्योंकि बाकी लेटर्स के आगे तो ऑलमोस्ट वाइट है। अब अगर हम इंग्लिश डिक्शनरी देखें तो सभी शब्दों में क्यू के बाद यू ही आता है। केवल कुछ शब्द जो मूलतः अंग्रेजी के हैं भी नहीं, जैसे कव्वाली या किबला, इन्हीं शब्दों में क्यू के बाद यू नहीं आता। जब कंप्यूटर सुझाते हैं कि दिए गए कुछ लेटर्स या वर्ड्स के बाद क्या आ सकता है, इसको प्रिडिक्टिव टेक्स्ट कहते हैं। प्रिडिक्टिव टेक्स्ट आपने गूगल सर्च में भी देखा होगा। मान लीजिए हम गूगल से मालूम करना चाहते हैं height of Mount Everest. Google पर मैं एच टाइप करता हूं और ये मुझे एच के साथ शुरू होने वाले शब्द दिखाने शुरू कर देता है। जब तक मैं H E I G type करता हूं, गूगल का प्रिडिक्टेड वर्ड हाइट हो जाता है। जब मैं हाइट शब्द पूरा टाइप करता हूं तो गूगल हाइट ऑफ एवरेस्ट सुझा रहा है, क्योंकि गूगल पर शायद ये बहुत सर्च होता होगा। ChatGPT भी इसी तरह काम करता है। दिए गए सवाल को समझकर ChatGPT सवाल के मुख्य शब्दों को लेता है और उनके आगे एक एक करके शब्द जोड़ता है। ChatGPT ने अरबों खरबों शब्दों का विश्लेषण किया है, तो सवाल के मुख्य शब्दों को लेकर वो अंदाज़ा लगाता है कि ये शब्द देखकर अधिकतर लोग अगला क्या शब्द जोड़ेंगे। बिल्कुल वैसे जैसे India is most famous for its rich वाक्य देखकर अधिकतर लोग अगला शब्द कल्चर, हेरिटेज, ट्रेडिशन यही शब्द लगाएंगे। नेक्स्ट बेस्ट वर्ड ढूंढने के लिए ChatGPT दिए गए पूरे सेंटेंस के अर्थ को आधार बनाता है। वो शाब्दिक अर्थ यानी लिटरल मीनिंग पर नहीं जाता। ये process कैसे काम करती है ये देखते हैं। मैं वुल्फ्रम प्लेटफॉर्म पर ChatGPT 2 को कमांड दे रहा हूं कि India is most famous for its rich sentence के आगे एक एक करके 10 शब्द जोड़ो। आपको याद होगा कि इस सेंटेंस के आगे सबसे अधिक प्रोबेबिलिटी थी एंड शब्द की, और यहाँ एंड he next word है।
अगले कुछ वर्ड्स हैं फर्टाइल सॉइल संबंधित। तो यहाँ कल्चर, हेरिटेज, ट्रेडिशन ये शब्द नहीं आए, ये रिच एंड फर्टाइल सॉइल संबंधित सेंटेंस बन गया। अगर मैं ये कमांड फिर से दूँगा तो भी मुझे सेम सेंटेंस ही मिलेगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि हम ChatGPT को हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी वाला अगला शब्द लगाने के लिए कह रहे हैं। इस सेटिंग के साथ यदि हम ChatGPT जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित लैंग्वेज मॉडल को एक वाक्य सौ बार भी पूरा करने के लिए कहेंगे, हर बार उसका जवाब सेम होगा। पर हम चाहते हैं एक ऐसा एआई लैंग्वेज मॉडल जो ह्यूमन लाइक कॉन्वर्सेशनल रिस्पॉन्स दे। ऐसा करने के लिए हम ChatGPT को कह सकते हैं कि अगला शब्द चुनते वक्त हमेशा हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी वाला नेक्स्ट वर्ड ना जोड़े। मे बी ट्वेंटी परसेंट टाइम्स ही हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी वाला शब्द जोड़े, बाकी बार अलग अलग प्रोबेबिलिटी वाले शब्द जोड़े। ऐसा करने से सेम क्वेश्चन का रिस्पॉन्स हर बार अलग होगा और हमारा एआई लैंग्वेज मॉडल क्रिएटिव और कॉन्वर्सेशनल बन जाएगा। अगले शब्द की कितनी प्रोबेबिलिटी हो, इसको Large Language Models में टेम्परेचर कहते हैं। अगर हम टेम्परेचर को ज़ीरो कर दें तो ChatGPT अधिकतम संभावना वाला अगला शब्द जोड़ता है, जैसे अभी हो रहा है। और अगर हम टेम्परेचर को वन कर दें तो ChatGPT अगले कुछ संभावित शब्दों में से किसी भी एक को रैंडमली ले सकता है, यानी टेम्परेचर या रैंडमनेस ज़ीरो से वन के बीच हो सकती है। ऐसा माना जाता है कि 0.8 टेम्परेचर सबसे उम्दा होता है। तो हम टेम्परेचर 0.8 रखते हुए फिर सेम सेंटेंस को पूरा करने की कमांड देते हैं। पिछली बार हमें rich and fertile soil answer मिला था, इस बार मिनरल वेल्थ और फार्मिंग की बात हो रही है। 0.8 टेम्परेचर पर अगर हम सेम सेंटेंस एक बार और देते हैं तो आंसर बदल जाता है। अब बात हो रही है कल्चर, हेरिटेज और टूरिज्म की। अगर हम फिर पूछेंगे तो जवाब फिर अलग होगा। ये ChatGPT का पुराना वर्जन टू है। वीडियो बनाते वक्त ओपन एआई वेबसाइट पर फ्री ऑप्शन में ChatGPT वर्जन थ्री चल रहा है और ये बेटर ट्रेंड मॉडल है, तो इसका रिस्पॉन्स बेहतर होगा। और इस वक्त माइक्रोसॉफ्ट के बिंग सर्च इंजन में ChatGPT वर्जन फोर चल रहा है, जो और भी बेटर ट्रेंड है। मुझे बिंग के वर्जन में ये बात बहुत अच्छी लगी कि एनोटेशन में हमें लिंक्स मिल रहे हैं जो बता रहे हैं कि ChatGPT जो टेक्स्ट दिखा रहा है उसका सोर्स क्या है। बिना सोर्स जाने हो सकता है कि एआई लैंग्वेज मॉडल्स जो जानकारी दे रहे हैं वो किसी अनरिलायबल सोर्स से आ रही हो।
अब तक हमने समझा कि ChatGPT एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित Large Language Model है। ChatGPT natural language processing NLP software कहलाता है। नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के द्वारा एआई मॉडल्स ह्यूमन लैंग्वेज को समझ सकते हैं, उनका अनुवाद कर सकते हैं, जैसे गूगल ट्रांसलेट करता है, और नेचुरल लैंग्वेज में रिस्पॉन्ड भी कर सकते हैं, जो फिर ह्यूमन कंप्यूटर इंटरैक्शन को सरल बना देता है। जैसे अगर रेलवेज का कंप्यूटर सिस्टम एनएलपी मॉडल पर आधारित हो तो अगर किसी को कंप्यूटर चलाना नहीं भी आता है, तब भी वो रेलवेज के कंप्यूटर सिस्टम पर टिकट रिजर्वेशन फ़ोन पर बोलचाल की भाषा में कर सकता है। कुछ कुछ जेल के कैदियों की तरह जिन्होंने चुटकुलों को नंबर दे दिए थे, ChatGPT शब्दों को न्यूमेरिकल वैल्यूज़ देकर वेक्टर गणित इस्तेमाल करते हुए दिए गए शब्दों के बाद अगला कौन सा शब्द आएगा ये प्रेडिक्ट करता है, जैसा हमने इस वीडियो में समझा। इस जेल में एक नया कैदी आया। चुटकुलों को नंबर दिए गए हैं, ये जानकर वो चिल्लाया, बावन। मगर कोई नहीं हंसा। उसने पूछा, क्या बावन नंबर का चुटकुला नहीं है? पास खड़ा कैदी फुसफुसाया, चुटकुला तो है, मगर तुमने ठीक से सुनाया नहीं। कुछ इसी तरह कभी कभी ChatGPT ठीक बात नहीं बताता, यहाँ तक कि मनगढ़ंत बात बना देता है। ChatGPT से मैंने गिरजा कुमार माथुर जी की कविता आदमी का अनुपात की पंक्तियाँ पूछी। इस कविता की मैं कुछ पंक्तियाँ पढ़ रहा हूँ ताकि आपको अंदाज़ा मिल जाए कि कविता का सार क्या है। By the way, Google search सही कविता का लिंक देता है। दो व्यक्ति कमरे में, कमरे से छोटे, कमरा है घर में, घर है मोहल्ले में, मोहल्ला नगर में, अनगिनत नक्षत्रों में पृथ्वी एक छोटी, करोड़ों में एक है। यह है अनुपात आदमी का विराट से। बिंग के ChatGPT फोर ने इस कविता की शुरुआत की पंक्तियाँ तो ठीक लिखी, मगर फिर मनगढ़ंत पंक्तियाँ जोड़ दी। बहुत साल पहले मैंने ऑथर सिडनी शेल्डन का इंटरव्यू सुना था। उन्होंने कहा कि वे जिस भी देश में जाते हैं उन्हें अधिकतर अपनी किताबों की पायरेटेड कॉपी मिल जाती है, मगर भारत में उन्हें अपने नाम की एक किताब मिली जो उन्होंने लिखी ही नहीं। ChatGPT कभी-कभी ऐसा ही कर देता है। इसके अनुसार आदमी का अनुपात कविता की पंक्तियाँ हैं, दो व्यक्ति कमरे में, एक तो सोता है, दूसरा जागता है। जागने वाले का परिवार सो जाता है और सोते वाले का परिवार जागता है। अगर सबका अनुपात ऐसा ही हो जाए तो समय बदलने में कोई देर न लगाए। ChatGPT ने पूरी की पूरी मनगढ़ंत कविता बना दी और 100% कॉन्फिडेंस के साथ कहा कि ये सही कविता है। ये पंक्तियाँ सुनकर गिरिजा कुमार माथुर जी की आत्मा कांप गई होगी।
मुझे लगता है ChatGPT को सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन और अपने आंसर का कॉन्फिडेंस लेवल बताना चाहिए। और अगर कॉन्फिडेंस लेवल एक थ्रेशोल्ड से कम हो तो उसको कह देना चाहिए कि उसे आंसर नहीं पता। ChatGPT में अभी कमियाँ हैं, मगर फिर भी ये बहुत आश्चर्यजनक बात है कि अधिकतर कठिन सवालों का ठीक मतलब समझकर ChatGPT ग्रामेटिकली करेक्ट और मीनिंगफुल जवाब दे देता है।